आपके घर में अगर बहुत सारी सब्ज़ियाँ एक साथ थोड़े थोड़े करके बच जाए तो आप क्या करते हैं? तो hello everyone, welcome back my channel. मैं हूँ प्रियंका, एक बार फिर स्वागत हूँ हमारी न्यू रेसिपी के साथ। मैं हूँ प्रियंका। सो गाइस, आज हम बनाने वाले बहुत ही सिंपल तरीके से mix veg की सब्ज़ी और पालक की पूड़ी। तो चलिए फिर यहाँ मैंने बहुत सारे वेजिटेबल को काट लिया, बहुत जिसमें बीन है, मटर है, गोभी है, प्याज है, आलू है, टमाटर, बहुत सारी सब्ज़ियाँ हैं। और यहाँ है पालक। तो ये पालक को मैंने धुल के अच्छे से इसका डस्ट निकाल के इसको थोड़ा सा बॉयल करेंगे। देख सकते हैं मैंने एक बॉयल में इसको नीचे उतार दिया है। इसको साइड में रख देंगे ठंडा होने के लिए। और यहाँ चढ़ा दूँगी कढ़ाई, थोड़ा सा सरसों का तेल डालूँगी इसमें। इसमें डालूँगी दो सूखे मिर्चे, थोड़ी सी जीरा, थोड़ा सा मेथी दाना और प्याज, लहसुन और मिर्चा तड़कने देंगे इसको, थोड़ा सा लाल हो जाए। फिर बहुत सारी सब्जियाँ जो मैंने काट के रखी है उसको डाल के थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे। विदाउट मसाले को बनाएँगे आज हम। थोड़ा सा इसमें डालेंगे नमक ताकि पानी रिलीज़ होकर सब्ज़ी अच्छे से कुक हो जाए। तो यहाँ जो मैंने पालक रखा था ये पूरी तरह से ठंडा हो गया। इसको मिक्सर जार में डाल के थोड़ा सा ग्राइंड कर लेंगे। इसमें डालेंगे थोड़ा सा लहसुन, दो हरी मिर्ची। टेस्ट बहुत अच्छा आता है पूड़ियों का। तो मैं इसको फाइनी पेस्ट बना लूँगी। इसको आटे में डाल के थोड़ा सा डालूँगी अजवाइन, थोड़ा सा नमक। इसको डाल के अच्छे से पाँच मिनट के लिए सान के रख देते हैं ताकि पूड़ी बहुत ही सॉफ्ट बने, मुलायम बने। तो ये देख सकते हैं कितनी ग्रीन ग्रीन हरी हरी पूड़ी आज निकलेगी, बहुत अच्छी लगती है पालक की पूड़ी। तो यहाँ देखिए मेरी सब्ज़ी भी थोड़ी थोड़ी कुक हो गई है। बहुत हल्का मसाला इसमें डालेंगे। तो चलिए डालें इसमें हल्दी, थोड़ा सा रेड चिली पाउडर, थोड़ा सा गरम मसाला, बहुत ज़्यादा नहीं क्योंकि मुझे पूड़ी के साथ खानी है, बहुत ज़्यादा मसाला नहीं डालेंगे, हल्के मसाले में डाल के बनाएँगे। बहुत अच्छी टेस्टी सब्ज़ी बनती है, आप लोग ट्राई ज़रूर करिएगा। तो देख सकते हैं पूरी सब्ज़ी अच्छे से कुक हो गई है। तो मेरी सब्ज़ी हो गई, अब मैं चढ़ाती हूँ पूड़ी के लिए कढ़ाई। तो यहाँ डालूँगी सरसों का तेल। ये मैंने जो पूड़ी का आटा लगा के पाँच मिनट पहले रखा है, देखिए बहुत अच्छा सॉफ्ट हो गया। तो ये मैं बहुत सारी पूड़ियाँ एक साथ बना के बारी बारी करके तेल में डाल के छान लूँगी। देखिए बहुत अच्छा phuli phuli पूड़ियाँ निकल के आती है, आप लोग ट्राई ज़रूर करिएगा, बहुत अच्छी लगती है। पालक ना खाने वाले भी पालक खाने लगते हैं। तो देखिए मेरी पूड़ी फाइनली निकल गई है। इसी तरह मैं बहुत सारी पूड़ियाँ जो बेल के रखी हुई एक साथ एक एक करके निकाल लूँगी और बहुत अच्छा टेस्ट लगता है सब्ज़ी के साथ। आप आम के अचार के साथ भी खा सकते हैं या दही के साथ भी खा सकते हैं, बट बहुत अच्छा लगता है। तो यह देखिए फाइनली मेरी सब्ज़ी पूड़ी पालक की पूड़ी हो गई है तैयार। आपको कैसी लगी हमारी रेसिपी कमेंट में ज़रूर बताना। देखिए बहुत अच्छे तरीके से बन के निकल के आया है। तो यहाँ मैंने रखा है अचार, पूड़ी और जो mix veg की सब्ज़ी बनाई है। तो I hope हमारी वीडियो आपको पसंद आई हो। पसंद आई हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिए। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए।